हाँ, अब उचीत है अब मैं शांती वारता संदेश देने की ये तैयार हूँ नहीं, अब आगे नहीं बढ़ सकोगे तुम कदाचित तुम दंट पाए बिना रुकोगे नहीं कदाचित ये दानव समझ गया है कि ये गनेश जी के सामें नहीं टिक सकेगा वस सब और नहीं, इस सो दंट को दंट मिलना है चाहिए हाँ हाँ, सुनो अपने पिता का अदय शुद्वुखं और रुकोगे वेर्थ में प्रोध करने का कोई लाप ने, क्योंकि मैं यूद के लिए आया होता, तो तुम अभी जीवित ना होते, ये तो तुम्हारा भग्य है, कि मैं शांति वार्ता के लिए आया, शांति वार्त ये ब्रांती है तुम्हारे मन की, ये कदाचित ये तुम्हारे मन का भय है, जो शांति की बात कर रहे हूँ, भूलो मत, तुम्हें बंदी बना कर लाने वाला यहां मैं ही था, रुको, कहने दो जो उसे कहना है, वैसे भी महंद्रपुरी का नियम है, मरने वाले की संसार के इस नश्वर मयाजाल भोग विलास को त्याक कर, अधर्म का मार्ग छोड़कर, इस्वर के उस भक्ती में लीन हो जाओ, जिसका ना कोई यादी है, ना कोई अंत है, प्रभु भक्ती में बहने वाले भाखन, तुम्हारी बहीन अजामुखी, और बालक जेंत ने भी तुम्हें प्रभु कार्तिके का यही संदेश बताया होगा, असूर जाते के विनाश को रोकना चाहते हूँ, तो सुनो असूर समराख सूरा पदबन, महंदर पुरी को पाप नगरी से, पुर्ण आश्रा में परिवर्तित करो, प्रभु छमाशील हैं, तुम्हें छमा करें यही समय है, यही अंति मौसर है, यदि अपने अस्तित्यू को बचाना चाहते हूँ, तो प्रभु कार्तिके के प्रभुत्यू को समझ कर, उसे स्विकार करो यह विशाल, यह विशाल, शीला तो देर से ला क्योर बढ़ रहेगी, और भाबी मा की साहता करने के लिए हम कुछ नहीं कर सकते वलडारा का सामना तो कर लिया मैंने, किन्तु इस शीला रूपी संकट को कैसे रूखूँ, अब भाबी मा क्या करेंगी? यह क्रूर दानव ऐसे रूखने वाला तो नहीं, अवश्य इसके मन में कोई और विचार है जहएएएँ था है जहएएएएएए पर भूज़ को पर गानेजी को निकल सथी है जब क्रेशी को निकल लिये दानव अब क्या होगा अब क्रेशी को इसे मुक्त कैसे करें जब जयन्त की द्रिष्टी में ही गणेश निगला गया तो जयन्त को परिवर्तित करना इतना कठिन नहीं होगा पर उससे भी महत्वपूर्ण ने भीर बाहू को पाठ सिखाना कोई ना सबजना चाहे तो सारा ग्यान धरा का धरा रह जाता है पिता जी ये बहुत कुछ कह चुका है और हम बहुत कुछ सुन चुके हैं अब मुझे इसे दंडित करनी के अनुमती दीजिए दंडित तो होगे किन्तु तुम सभी पभू कार्थिके द्वारा यदि उस दंड से अपनी रक्षा करना चाहते हो तो मुक्त कर दो देवताओं को जैन्त को लोटने दो मेरे साथ तो कदाचित परभू तुम पर थोड़ी तया कर दे नहीं कोई नहीं जाएगा यहां ना देवता ना जैन ना तुम मुझको रोकोगे तुम है इतना साहस तो क्या उने भी लोग सकोगे जो मेरे साथ यहां आए है प्रभू कार्थिके कहनोच स्रेम श्रीविग्न हरता श्री गनेश जिन्होंने अब तक जैन्त को उस मायावी कारगार से मुक्त भी कर दिया होता मैं भी जाओंगा यहां से गनेशी भी और देउता भी और जैन्त भी तो इसमें इतना विलंब क्यों जाओ ले जाओ अपने जैन्त को इस समस्त क्रिया कलाप में सबसे महतपूर्ण भूमी का माया सुरा साई की ही है यह सभी उसके सामने नत्मस तक है तुम जैन्त को ले जाने के लिए स्वतन्त रो माये कैसा आदेश दे रही है यह तो हमारी पराजे होगी इस समस्त क्रिया कलाप में सबसे महतपूर्ण भूमी का माया सुरा साई की ही है यह सभी उसके सामने नत्मस तक है तुम जैन्त को ले जाने के लिए स्वतन्त रो माये कैसा आदेश दे रही है यह तो हमारी पराजे होगी पुद्र ये लो तुम्हारा जैन्त तुम्हारे सामने पुद्र जैन्त रुको उसे उचने तो दो जैन्त यहां है तो गणेश जी किसी रक्षा करने के है यही विचार कर रहे हो ना कि जिसे तुम अपना भगवान मानते हो उसका अनुज गणेश जैन्त को बचाने गया था कहा है किन्तु वही उलच कर रह गया विग्न हरता है गणेश जी उन पर कोई विग्न कदापी नहीं चा सकता उचित है तो तुम यहां क्यों रुके हो मैं अनुमति दे रही हूँ ले जाओ अपने जैन्त को यहां यदि किसी करान वश गणेश जी को सहयता की आवशकता भी होगी तो मैं फिर यहां लोट सकता हूँ किन्तु सर्व प्रथम मुझे जयंत को यहां से ले जाना होगा क्योंकि सिर्फ उसकी मुक्ति से ही यह यूध टव सकती है दूविधावे मत रहो ले जाओ इसे यहां से जब यह यहां से जाएगा तभी तो समस्त संसार में उनकी महिमा का गुनगान कर सकेगा जयंत तो प्रभुकार्थिके का परमभक्त है फिर यह उनका प्रचार करने के अनुमति क्यों दे रही है उस प्रचार से समस्त संसार को वास्तविक्ता का ज्यान होगा कौन है भगवान, कौन है सरवोच्च राजा, कौन है जो संपूर्ण ब्रह्मान पर नियंतरन कर सकता है और जयंत से उत्तम ये कार्य कौन कर सकता है भला तुम अपने प्रभु के सबसे बड़े भफ्त हो ना तो अपने प्रभु का प्रचार करूगे ना मेरे प्रभु उनके मानता का प्रचार तो परम उधेश, परम धर्म है नहीं संदेश सभी तक पुचाओंगा कि उनसे मान कोई भी नहीं है जो मेरे प्रभु है अर्षर समराज सूरा पर्णाई हम करें तो क्या करें भावी मा के साहता कैसे करें देवराज मुझे कोई हुपाए नहीं है यदि हम यहां से आठे तब ही तेम से ना बजिक कुमार साथ ती केठी का पस्या भंग हो जाएगी मुझे शामा कर दे प्रभु इतना कठोर संघर्ष करने के बाद इतना कश सहने के बाद जब वो अपनी परिक्षा के चरम पर है तब वो कहीं अपनी पराजे सुईकार तो नहीं कर लेगी तुधारे मुक्त से अनुची सब सुनने की आशा नहीं थी मुझे भै छोड़ दो पुत्र मैं हूँ नहीं या तुम्हें अच्छा करने के लिए भै कैसा अपने भगवान से भैवित होने का कोई कारण नहीं पहले मैं भूल कर रहा था लेकिन अब मैं सत्य समठ चुका हूँ अब मुझे मात्रों और मात्रों अर्सुर सम्राठ भवान सूर पद्मन और असूर माता माया सूर सही में यह तूट आसता है अपने प्रभु भवान सूर पद्मन का जितना महिमा गान करें उतना ही कम है जिन्होंने अपने नाना के वदिक देवताओं को डंड दिया जिन्होंने स्रिश्ट्री के एक से स्त्रुक आठ भागों में आसूरी सत्ता स्थापत की है जिन्होंने देप्ताओं को स्वर्ख से निश्काशित किया है जिन्हों है प्रभू के सचे भग के साथ क्या किया है नकूरों ने इसका हिर्गे प्रिवतन कैसे हुआ छि alk unc आगा हुआ फ्ररफ पक जलावद के देव से नकून फर्फ नहीं डूर को भीशना पड़ाओं सोब नहीं सुन सकता मन तुबाई सुन सुन सकते मैं तुबाई अलंगुद तुबाई मैं यहां आया था कि प्रभू के परंभध बालक जैन्त को इन अतोर की दुष्टता से मुक्त करा सकूँ शत्रू भग्ध जैन्त को लेकर मेरे मन में कोई सा अनुपूती नहीं तुम्हे ले जाओ या ना ले जाओ तुन्हों ही अवस्था में मैं प्रभू के कारे में असफल रहा हूँ अब मैं किस मुक्त से उनके सामने जाओंगा अब मेरे सामने तो बस एक ही मार गए मैं यहीं अपने प्रान तैक दू आज पहली बार कुछ उचित कहा है तुमने इतनी लज्जा तो हम असुरों में भी है यदि मैं तुम्हें पकड़ने में विफल हो जाता तो दादी मा और पिताश्री के सामने आने से पहले अपने प्रान त्याग देता बोल तो बहुत बड़े बड़े बोल रहे देता सच्चे भक्त हो ना तुम अपने प्रभू के दूद बनके आये थे जैंत को लेने तो ले जाओ ले जाओ इसे या अपनी भक्ती का प्रमाण दो और जो कहा है वो करके दिखाओ त्याग दो अपने प्रान हमें भी तो ग्यात हो कितने बड़े भक्तों तुम अपने प्रभू के हमें प्रभू के अज़ू से कितने ये स्थजशण आनोंts नदेद्चे अ जड़िए क्यात्लिक समय हो कितते हैं अजयों मिल विला ए Punkt 맛있 === प्रॉक्त प्रॉक्त कर दो का म कर दो गसाihad कर दोally कि दोडिय करृ़कर की आप दून कर दो फुआ एार प्राजन, फवा ciao नार झाल! मैं नारा झाल! झाला झाल झाला झाल तवाँ जाला झाला सुप्रमाणियम स्वामी कार्थिके की जै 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 सुब्रमणियम स्वामी कार्थ के की जय ओम सुब्रमणियम कार्थ के स्वामी ये तुम नहीं समझ सके दानव भीतर घात प्राण घातक होता है वो फूते के मत्रशूल ये तृषूल तो वो इस राक्षस के शरीर से निकल रहे है अर्थात विगन अर्था गिनेजीज दानव रूपी विगनगा भी अंत कर रहे है प्रतम पूट गनेश लेकिन जये प्रतम पूट गनेश लेकिन जये महेंद्र पुरी से नहीं जीवन से मुक्त करो इनले प्रभू की शक्ती के निरंतर प्रमान पाने पर भी अपना आहंकार अपनी माया का त्याग नहीं क्या तुमने थोथूम अब दया के भी पात्रों हो और दंड के भी इसलिए प्रभू को युद्ध करने आना ही हो गया हमारी अगली भेट अब युद्ध दुभूमी में ही होगी अगली भेट की कलपना मत करो ये तो तब होगा जब तुम यहां से जा पाओगी सेनी को बंदी बना लो इनको अच्कलय मुझे क्या करना है, मैं समझ क्या पर दो प्रियास करो, उन्हें पकड़ने का प्रियास करो यह तो सब भस्प कर देगा, जंपून बावन अगनी में स्वाह हो जाहेगी, कोई पुछाओ इस अगनी को, रोखो इस दुस्त को यहाँ भंपर किसी का ध्यान नहीं, हमें यहाँ से निकलना चाहिए प्रियास कर देगा, जिसके कारण में सफल हो सके, आपको कोटी कोटी भेन्नेवाद, आप बहुत प्रसन हो, क्योंकि पुत्री देश सेनर ने प्रमाहनित कर दिया, कि इसकी भुक्ती और निष्ठा सच्ची है, और संकतकार में, अपने भाईवपते की रक्षा में आजिक रहकर, उसने दक्षा दिया है, कि वो पुत्रकार्थिके की अर्धानली बनने के लिए संयूक्त है, आजिके की अर्धानली अर्धानली बचाओ, कि अर्धानली बचाओ, अच्छा करो अपनी, यहां सब पक्रोराने गाया वो दिष्ट, मिल जाये तो उसे भी भस्म कर दूँगे नहीं, ये उचित नहीं किया गणेश और उस कार्ति के दूदने वरप्रथा में सगनी को बुझाऊंगी मैं, फिर उन्हें दंड देने का उपाय करूँगे देखो, वसुर माता ने ये संकर टाल दिया, भागने बुझ गई, हम सब रक्षित हैं, अब भागने के कोई आवशक्ता नहीं किन्तु कहां गए है वो, कैसे निकल सब्टे है यहां से, यहां से निकले है, महेंद्र पुरी से नहीं निकलने चाहिए चिंतित ना हो दादी मा, वे अधिक दूर नहीं गयोंगे, वे मार्ग में कहीं भी हो, मैं उन्हें अवश्य ढूंड लूँगा रुक जाओ जूनने में समय व्यर्थ मत गवाओ, यह लो, यह अस्तु तुम्हें उन तक पहुचा देगा, और फिर तुम बद भी कर सकोगे, उस कार्थिके को भी ग्यात होना चाहिए, कि हमारी अनुमती के बिना, महेंद्र पुरी से कोई बचकर नहीं जा सकता, बस उसका विचार कर, धर्ती पर चोट करने की तेर है, और तब तुम बिना विलंब किये, उनके निकट पहुच जाओगे, नाम गनेशी, प्रभू अब हमें यहां से प्रस्थान करना चलिए, प्रभू, आप प्रस्थान कर रहे हैं, मैं जयांत को आपके साथ सुरक्षिक देखने यहां चली आ होगे, अपने रक्षा कर ले जाएंत के नहीं, मैं हूँ यहां, जीवत नहीं लुटने दूगा तुम्हें प्रभू, आप इसकी चिंता मत किजिए, यह तोस्थ जयन्त का पर्ष्मिदी कर पाएगा स्वामी, मेरा सफल होना, आपकी ही कृपा का फल है प्रभू, तौम ठेक दो होना हम तो यह सोच कर चिंतित है, कहीं तुम्हारे कारण देव सिनापती कुमार कार्थी के अपना सयम नखो दे कहीं उनका ध्यान न भटक जाए हाँ, पुत्री, किन्तो तुमने जो किया, वो कोई नहीं कर सकता अपने प्राणों को न्योचावर करने के लिए तयार थी आप, उनकी तपस्या को भंग होने से बचाने के लिए हाँ, पुत्री, और तुम भी सुरक्षित हो, और इस परिक्षा के परणाम को देखकर, मैं आत्य अंतानन देत हो देशनाप, देशनाप देशनाप भावी मा अचानक मूर्छित क्यों हो गई देवराज? हुप्स्स्स्स्स चिंता मत करो पुत्र जयन्त, ये स्थिति अब शीग्र ही ठीक हो जाएगी और तुम हमारे साथ लोट जाओगे किन्तो प्रभू गनिश्धी, मैं ऐसे लोटना नहीं चाहता हूँ मैं ऐसे लोटना नहीं चाहता हूँ क्यान चाहता हूँ क्याहता जयन्त तुम चिंता मत करो कोई भी आहत नहीं होगा तुम निश्चिंत हो हमारे साथ चल सकते हो मैं पहले भी कह चुका हूँ और अब भी कहता हूँ मेरे होते हुए चाह कर भी जयन्त तो क्या तुम में से कोई भी यहां से नहीं जा सकता और यदि यहां से कोई जाएगा तो उसका शब जाएगा उसके लिए अपने प्राण गवाने होंगे तुम सभी को बाता मुझे जाने दीजिए सुद मुगन वहां उन देवताओं के सामने अकेला है नहीं सिय मुगन ना ही वो अकेला है और ना ही तुम्हें जाने की आवशक्ता है ओ असुरों का पूरा समू है इसके साथ साथधान असुरों की विशाल सेन्य टुकडी लेकर आया है ये कहां गने जी हमें तो कोई दिखाई नहीं दे रहा है अगनी देव हम उन अद्रिश्य असुरों से चारों और से घेरे हुए है माया भी है वो केवल दिव्य द्रिश्टी से ही इने देख पाना संभव है